बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा टॉपिक है हम उसमें देखने वाले हैं कि data Analysis की फेजेस कितनी होती हैं। फॉर एग्जांपल जो data Science सीखने वाले हैं लोग, उनको मैं बता दूं कि सबसे पहले आपने जो काम करना होता है वो फ़ेज़ वन का होता है, दूसरा फ़ेज़ जो है हमारा वो उसके बाद आता है, और जो तीसरा फ़ेज़ है जिसको हम फ़ेज़ थ्री बोलते हैं, ये डीएचए के फ़ेज़ थ्री वगैरह नहीं है ना बहरिया टाउन के, this is these are phase one जो है data Science का, ये टू, ये थ्री। और जो फ़ेज़ वन है इसको लिटरली हम बोलते हैं कि यहाँ पे आप डिज़ाइनिंग या प्लानिंग करते हैं कि क्या करना क्या है जनाब हमने data Science के अंदर। दूसरा फेज़ है कि जब आप यहाँ पे डिज़ाइनिंग और प्लानिंग करके डाटा कलेक्ट कर लेते हैं तो आप फेज़ टू के अंदर करते हैं अपना डिस्क्रिप्टिव statistics, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव statistics फेज़ टू में करते हैं। फिर आप फेज़ थ्री के अंदर, यहाँ पे फेज़ थ्री के अंदर आप करेंगे इन्फ्रेंशियल statistics, और इन्हीं तीन फेजेस के अंदर आपकी आधी से ज़्यादा data Science जो है वो इंक्लूड होती है, ठीक है। तो ये तीन फेजेस याद रखिएगा, designing and planning, descriptive statistics and inferential statistics.